अमान्दी पार्टी जहां दिल्ली में हुए स्वाती कांड को लेकर घिर गई है क्योंकि स्वाती मालिवाल से पिटाई को लेकर अब स्वाती मालिवाल ने पुलिस को कंप्लेंट दे दी है इस मामले में F.I.R. दर्ज हो गई है और अब इस पूरे मामले की जांच आगे दिल्ली पुलिस करेगी दरसल स्वाती मालिवाल की पिटाई को लेकर अब अर्विंद केज्रिवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री भी घिर गए है उनकी भी लगातार किर्की हो रही है वो चुनाप प्रचार के लिए जेल से बाहर आये थे लेकिन अब स्वाती मालिवाल के साथ जो उनके पिये विभव कुमार ने पिटाई की उसके बाद अब वो लगातार घिर गए हैं दरसल अब ये पूरी जांच की आच अर्विंद के जिवाल तक पहुँच सकती है क्योंकि अर्विंद के जिवाल के घर पर ही ये पूरा मामला हुआ था विभव कुमार ने अर्विंद के जिवाल के घर पर ही स्वाती मालिवाल से बदसलूकी की थी स्वाती मालिवाल के पिटाई की थी जिसके बाद अब पुलिस की जांच अर्विन किर्जिवाल के घर तक पहुंच सकती है दरसल अब पुलिस इस पूरे मामले में स्वाती मालिवाल का कलेवल से हुआ स्वाती मालिवाल के मेडिकल के बाद अब पुलिस आगे की जांच कर र सब्सक चामे के लगभक साड़े खी आननों यहां को बहुत मेडिकल रिपोर्ट भी जल्दी आ सकती है दरसल लगभग स्वाती मालिवाल का मेडिकल तीन घंटे हुआ और इसी दोरान वीडियो भी सामने आया जिसमें स्वाती मालिवाल लडखडाते हुए चलती हुई दिखाई दे रही है वह इस पूरे मामले पर जानकारी के लिए मेर मेडिकल तो हो चुका है क्या मेडिकल में निकल कर सामने आया और अब दिल्ली पुलिस आगे क्या करेगी देखें गौनिका जिस तरीके से 13 माई को ये पूरी घटना हुई अभी की खबर ये है कि दिल्ली के मुख्य मंत्री अरविंद केजरिवाल का बयान दर्ज करेगी दिल्ली पुलिस क्योंकि घटना जिस तरीके से हुई वो पूरी घटना जो है वो सीएम हाउस के अंदर हुई जो स्वाती मालीवाल है वो 13 माई की सुभह जो है वो टेक्सी से सीएम हाउस पहुचती है ठीक इस गेट के बाहर उतरती है यहां से वो जो है वो अंदर एंट्री करती है पूरा यह पूरी बहस होती है जो नौज कर 34 मिनट पर जो कॉल की गई थी 13 माई को सोंबार के दिन उस कॉल में स्वाती मालिवाल ने ये कहा PCR को कि CM हाउस के अंदर उनसे मारपीट की जा रही है और विभव कुमार के कहने पर ये मारपीट जो CM अर्विन केजडिवाल है उनके कहने पर जो विभव कुमार है वो उनसे मारपीट कर रहा है उसके बाद वो रोती हुई बाहर निकलती है क्योंकि इसी गेट से बाहर आती है और पैदल निकलने के बाद रोड से वह बाहर की तरफ जाती है पैदल बाहर में रोड पर पहुंशती है और वहां से आटो करके वह सि कॉल मिलनिशीर हो जाती है जिसके बाद वो बिना बयान दर्ज कराए वहां से निकल जाती है उसके बाद काफी समय लगता है पुलिस उनको अप्रोच करती है क्योंकि लगातार स्वाती माली वाले उसको उनके बयान दर्ज करने के लिए पुलिस उनको लगातार संपर्क कर र और इसके लावा लोकल पुलिस के साथ स्पेशल सेल भी इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही है विभव कुमार कहा है क्या वो अम्रिस सर के अंदर है जिस तरीके से जानकारी निकल रही है या फिर जो अर्विन केश्रिवाल है वो इस समय मुंबई में है क्या उन उसे बात करने की कोशिश की लेकिन बात भी जो लोकेशन है विभव की वो कहां हो सकती है इसके लिए लगाता दिलिवी पूलिस को कोशिश कर रही है क्योंकि इस पूरे case के अंदर जिस तरीके से स्वाती मालिवाल ने आरोप विभव कुमार के उपर लगाए है उनकी statement इस पूरे मामले के ना गिरफतारी विभव कुमार के बिल्कुल तया है लेकिन वो कहा है और दूसरी important बात क्योंकि केजरिवाल मुख्यमंत्र के सरकारी आ देखने वाली बात होगी तो अभी जो पूरी investigation है जो क्राइम ब्रांच की टीम है वो मुख्यमंत्री के आवास भी पहुंचेगी यहाँ पर CCTV कैमरे है उनको खंगाला जाएगा जो CCTV कैमरे जिस कंपनी के लगेव है उनको बकाईता दिल्ली पूलिस रिखेगे और बकाईता कि विभव कुमार ने अर्विंद केज्रिवाल के घर पर स्वाती मालिवाल से बतसलूग की की स्वाती मालिवाल से मारपीट की जिसके बाद ये पूरा मामला वेरिफाई हो चुका है और स्वाती मालिवाल के बयान के बाद अब एक तरीके से मोहर लग गई है इस पूरे मा बिना F.I.R के उनसे बातचीत कर रही है आमादी पार्टी और ये वह जो रहा था कि कहीं शायद F.I.R ना करे स्वांती मालीवाल का कोइश संपर्ध संपर्ट नहीं हो पा रहा है क्योंकि जिस तरीके से us-संघ सिंग प्रेस क्ये तो शायद ऐसा लग रहा था कि मामले को एक तरीके से कए पहले ही सेटल किया जा रहा है लिए को मामला सेटल हुआ ही नहीं बिल्कुल कोशिश की गई थी कि इस मामले को सुल्जा लिया जाए संजय सिंग इसमें मधैस्ता कर रहे थे संजय सिंग स्वातिमालिवाल के घर भी गये थे इसका footage भी है हमारे पास और इसके साथ साथ संजय सिंग बाहर आके मीडिया के सामने आके एक statement भी पढ़ा था जिसमें उन्होंने स्विकार किया कि विभब कुमार ने बदसलूकी की बदतमीजी की मारपीट उन्होंने शब्द इस्तमाल नहीं किया था इस बात की भी तस्दीक की थी उन्होंने कि स्वाति मालिवाल ने सीयम आवास के अंदर से ही 112 नमर पे कॉल किया था और ये सब कुछ ऐसा हो रहा था जिससे आप से हमारे पास जानकारी है कि स्वाती से बाचीत होने के बाद पार्टी सामने आई और इस बात को स्विकाग लिया लेकिन कल का घटना क्रम जो है वो लग रहा है कि इसमें ट्रिगर पॉइंट बना जिसमें ये दिख रहा है कि पार्टी जिसे कह रही है कि उसने बदसलू की की उसको सीम अरविंद केजरिवाल खुद अपने साथ लेके जा रहे हैं मीडिया से बात करने की कोशिश हुई लेकिन वो नहीं हो पाया अरविंद केजरिवाल खुद बयान नहीं दिये कुछ उन्होंने माईक संजय सिंग के तरफ दे दिया तो हो सकता है कि ये एक ट्रिगर पॉइंट हो और उसके बाद स्वाती को लगा होगा कि एक तरफ तो प हवर आई कि पुलिस वहाँ पहुंच गई है और की चार घंटे से अधिका समय वहाँ पर बिताया स्वाती मालिवाल ने अपना स्टेटमेंट दिया और उसे स्टेटमेंट में कारवाई की बात कही गई और यहां तक की मारपीट हुई, कहां कहां मारा, यह सारी डीटेल उसने बताई है स्वाती मालिवाल ने, तो उसके बाद यह तैम आनके चलिए, कि जो बात चित चल रही थी, वो खत्म हो गई, मेरी बात दो फर, दो तीन बजे के बाद भी हुई है, पार्टी में कुछ नेता बना और उसके बाद ही स्वाती मालिवाल को ऐसा लगा, कि इस मामले में आके कारवाई करनी चाहिए, और यहां तक की विपक्ष से लेके तमाम लोग इस पे दवाव बना रहे थे, कि जो स्वाती मालिवाल पूरी दिल्ली में महिलाओं के लिए धाल बनके खड़ी थी, ऐस इसमें जो तेवर थे, वो बहुत तल्क था, तो उससे यह अंदाजा लग गया था, कि आब यह मामला बिगड़ गया है, और अब इस मामले में समझोते की कोई गुंजाश नहीं बची है, और अब स्वाती मालिवाल शिकायत करेगे और उस पे पुलिस कारवाई करेगे.